हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sandeep ganguly और आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे कि अगर आपको For Loop का यूज़ करके जेसन के डेटा को एक्सेस करना है तो वो आपको कैसे करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक जेसन डेटा जो है पहले से ही बना के रखा है। उसके बाद जो है आपको फॉर लिखना है, फिर आपको पैरेंथेसिस लगाना है। इसके अंदर आपको सबसे पहले एक वेरिएबल बनाना होगा जिसका नाम आप कुछ भी रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे वेरिएबल का नाम की रख दिया। उसके बाद आपको इन लिखना है और उसके बाद आपको उस वेरिएबल का नाम लिखना है जिसके अंदर जेसन डेटा मौजूद है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास डेटा करके जो वेरिएबल है उसके अंदर जेसन डेटा मौजूद है। तो मैंने यहाँ पे डेटा लिख दिया। उसके बाद जो है आपको इसके बाहर आके पैरेंथेसिस के बाहर आके आपको करली ब्रैकेट लगाना है, उसके अंदर आना है, फिर आपको एंटर दबाना है। उसके बाद सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि ये जो की करके जो वेरिएबल है इसके अंदर कौन सा डेटा जो है वो स्टोर होता है। तो उसके लिए आपको डॉक्यूमेंट लिखना है, डॉक्यूमेंट डॉट राइट लिखना है, पैरेंथेसिस लगाना है और उसमें की वाले वेरिएबल का नाम लिख देना है। और यहाँ पर जो है हम लोग एक HTML का जो लाइन ब्रेक वाला टैग होता है BR tag, वो ऐड कर देंगे और सेमी कॉलन लगा देंगे। Control+S दबा के फाइल को सेव करना है, इस प्रोग्राम को रन करना है। रन करने के लिए आपको ऊपर की तरफ जाना है, ग्रीन वाले बटन पर क्लिक करना है। तो आप ये देख सकते हैं कि जो की वाला जो आपका जो वेरिएबल होता है उसमें जो है आपके जेसन डेटा में, जेसन ऑब्जेक्ट में जो कीज मौजूद होती है वो यहाँ पे आके स्टोर हो जाता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास जो जेसन डेटा मौजूद है उसमें जो की के जो नाम है वही नाम आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अब ये बात करते हैं कि अब ये की पर मौजूद अगर वैल्यू को आपको एक्सेस करना है तो आपको क्या करना होगा इसके लिए। तो आप क्या करेंगे, जिस वेरिएबल में जेसन डेटा मौजूद है उसका नाम लिख दीजिए। उसके बाद आपको स्क्वायर ब्रैकेट लगाना है और इसके अंदर उस वाले वेरिएबल का नाम लिखना है जिसमें आपके की की वैल्यूज मौजूद है, जो कि यहाँ पे की वाला वेरिएबल है। तो हम लोग यहाँ पर जो है स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर की लिख देंगे और फिर जो है वही HTML का BR tag add कर देंगे, लाइन ब्रेक वाला। Control+S दबा के आपको फाइल को सेव करना है। वेब ब्राउजर में वापस जाना है, कीबोर्ड पे F5 दबा के पेज को रिफ्रेश करिए और ये देखिए जेसन ऑब्जेक्ट के अंदर जो कीज थी और उन पर जो मौजूद जो डेटा था वो हमारा आउटपुट में इस तरीके से आ गया। तो इस तरीके से आप For Loop का यूज करके जो है जेसन के डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बात बता दूं कि आप वेरिएबल का नाम लिख के डॉट लगा के जो है की की वैल्यू लिख के जो है डेटा को एक्सेस नहीं कर सकते हैं। अगर आप For Loop का यूज कर रहे हैं तो आपको स्क्वायर ब्रैकेट लगाना होगा और उसके अंदर जो है उस वाले वेरिएबल का नाम लिखना होगा जिसके अंदर जेसन ऑब्जेक्ट में जो कीज है उनका जो डेटा मौजूद है, जो कि यहाँ पे की करके वेरिएबल है। तो अब अगर आपका इस वीडियो से जुड़ा कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिएगा और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, जिससे कि सारे फ्यूचर अपडेट्स आप तक पहुंचते रहे। और ये वीडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद।